जैसे कि फ्रेंड आपको पता ही होगा कि गर्मी अब धीरे धीरे शुरू हो चुकी है और गर्मी के टाइम पे हम पंखे वगैरह यूज़ करते हैं, लेकिन गाँव एरिया में सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये रहती है कि जैसे जैसे गर्मी बढ़ती है वैसे वैसे फिर लाइट भी कटने लगती है, यानी दिन में दो दो चार चार घंटे लाइट ही नहीं रहती और हम गर्मी में परेशान हो जाते हैं। तो उसी गर्मी से बचने के लिए आज मैं एक rechargeable fan बनाने वाला हूँ, ताकि अगर दिन में लाइट ना भी रहे तो इस फ़ैन का यूज़ करके हमें थोड़ी सी गर्मी से राहत मिल सके। तो इस फ़ैन को बनाने के लिए देखिए फ्रेंड, जो बिजली का प्लास्टिक बोर्ड आता है उसकी मैंने ये खाली बॉडी ली है और ये बॉडी आपको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे 20 से 25 रुपए के अंदर बड़े आराम से मिल जाएगी। तो इसी के अंदर हम सारे कनेक्शन करेंगे। तो इसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें लेना है एक स्विच। तो देखिए ये मेरे पास एक स्विच है और ये स्विच भी आपको इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे बड़े आराम से दस रुपए के अंदर मिल जाएगा। और नहीं तो अगर आपके घर पे कोई पुराना स्विच पड़ा है तो आप उसका भी यूज कर सकते हो, लेकिन स्विच आपका सही होना चाहिए। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, फटाफट यहाँ पे इसके अंदर पेच लगा के इसके नट को टाइट करेंगे। तो यहाँ पे सारी चीज़ें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना फ्रेंड, नहीं तो अगर कहीं पे भी आप कट करके देखोगे फिर बाद में आपको कनेक्शन करने में इसमें प्रॉब्लम आ सकती है और फिर आप मुझे comment करके बोलोगे कि सर हमें ये समझ नहीं आया, हमें ये नहीं आया। तो क्या होता है फ्रेंड कि मेरे पास भी इतना टाइम नहीं रहता कि मैं सबके comment का रिप्लाई कर पाऊँ। तो इसीलिए आप किसी की भी वीडियो देखो, मेरी वीडियो की बात नहीं कर रहा, आप कहीं पे भी कोई भी चीज़ सीख रहे हो किसी की भी वीडियो के माध्यम से तो आप पूरा देखा करो ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अब उसके बाद हमें लेना है एक सॉकेट। अब ये जो सॉकेट है ना, ये आप कोई ख़राब सॉकेट भी ले सकते हो। अगर आपका सॉकेट जल गया है तो सॉकेट का भी यूज कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे हमें ख़राब सॉकेट का ही यूज करना है। अब मेरे पास ये सॉकेट है तो हम क्या करेंगे, इसका देखिए बीच में एक पेज दे रखा है, इसको हम खोल देंगे, क्योंकि यहाँ पे ये जो पॉइंट है ना इसकी हमें ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे इसको हम खोल देंगे इस तरीके से और इन चीज़ों को अलग कर देंगे। सिर्फ ये जो ऊपर का इसका फ्रेम है इसी की हमें ज़रूरत है और इसको भी हम क्या करेंगे यहाँ पे टाइट कर देंगे। जैसे कि हमने स्विच को लगाया सेम उसी तरीके से इसको भी यहाँ पे पेच लगा के हमें टाइट कर देना है। ये देखिए सब कुछ मैं आपके सामने कर रहा हूँ, वीडियो को बिल्कुल भी आज मैं कट नहीं करने वाला। यहाँ पे इस तरीके से देख लो आप सारी चीज़ें। ये देखिए यहाँ पे हमने पेच को लगा दिया है। अब चलिए इसको हम टाइट कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे पेच को मैंने टाइट कर दिया है। यहाँ पे हमारा स्विच और सॉकेट लग चुका है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद देखिए हमें एक बिजली फिटिंग की पाइप का टुकड़ा लेना है और मैंने इतना बड़ा ये टुकड़ा लिया है। अब इसे हमें क्या करना है, देखिए इसको हम कुछ इस तरीके से इसके ऊपर रखेंगे। यहाँ पे हमें इसे फिक्स करना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से ये फिक्स रहेगा। तो इसे फिक्स करने से पहले हमें कुछ काम करना है। देखिए इसके ऊपर हम ये वाली जो मोटर है ना, ये वाली हम मोटर यूज करने वाले हैं, क्योंकि इसकी स्पीड भी काफ़ी अच्छी है और ये इसके ऊपर कुछ इस तरीके से फिक्स भी हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, इस मोटर को इस पाइप के ऊपर फिक्स करना है। तो फिक्स करने के लिए हम फेविक्विक का यूज करेंगे, लेकिन फेविक्विक लगाने से पहले आपको क्या करना है, ये जो मोटर है ना इसको साइड से आपको ऐसे रगड़ लेना है। कोई भी आपके पास रेती हो, रेगमार हो, उससे इसको साइड साइड से रगड़ लेना है। ये देखिए इस तरीके से रगड़ के आपको स्क्रैच कर लेना है, सिर्फ कॉर्नर पे करना है, आपको पूरे में करने की ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से सिर्फ आपको कॉर्नर में ऐसे रगड़ लेना है, ये ज़रूरी है क्योंकि अगर आप ये नहीं करोगे तो आपकी जो मोटर है ये निकल जाएगी, ये जल्दी से चिपकेगी नहीं। तो साइड साइड से हमने इसे अच्छे से रगड़ लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले देखिए ये जो मोटर है इसके ऊपर हमें सबसे पहले वायर को जोड़ना है। तो चलिए हम यहाँ पे पहले वायर को जोड़ लेते हैं। तो यहाँ पे मैं रेड और ब्लैक कलर की वायर का यूज कर रहा हूँ, आप किसी भी कलर की वायर यहाँ पे यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए हल्की हल्की हम पहले पेस्ट लगाएंगे। ये देखिए दोनों पॉइंट पे हम पेस्ट लगाएंगे। उसके बाद यहाँ पे हमें वायर को जोड़ना है। तो एक वायर को देखिए हम इस साइड में जोड़ेंगे। देखिए यहाँ पे वायर को हमने जोड़ दिया एक वायर को, और दूसरी वायर को हम इसके दूसरे वाले पॉइंट पे जोड़ेंगे। तो थोड़ी सी हम यहाँ पे शोल्डर वायर ले लेते हैं और इसको हम दूसरे पॉइंट पे जोड़ देंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पे दोनों वायर को जोड़ दिया है। तो इतना हमारा काम हो गया। अब हमें क्या करना है, ये जो दोनों वायर है ना, इसको हमें इस पाइप के अंदर से निकालना है। इस तरीके से देखिए पाइप के अंदर से हम इसको निकाल लेंगे और निकालने के बाद अब यहाँ पे हमें क्या करना है, इसे मोटर को फेविक्विक से चिपकाना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे कुछ ऐसे ये फिट होगी मोटर। तो यहाँ पे आपको बीचों बीच इसको रख लेना है और रखने के बाद यहाँ पे हमें इसे फेविक्विक से चिपकाना है। तो मेरे पास ये देखिए फेविक्विक है और इसकी मदद से हम इसको अच्छे तरीके से चिपका देंगे। अगर आपके पास ग्लू गन है तो आप उसका भी यूज कर सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से ये आ रही है चीज़ें, इसको ऐसे पकड़ेंगे और यहाँ पे फेविक्विक को डाल देंगे। ये देखिए इस तरीके से फेविक्विक हमें अच्छे से डालना है। फेविक्विक डालने में कंजूसी नहीं करनी और इतनी भी मत डाल देना कि मोटर के अंदर चली जाए। तो आपको हिसाब से डालनी है और अच्छे तरीके से डालनी है। यहाँ पे इसको सूखने में लगभग दो तीन मिनट लग जाएगी, अच्छे तरीके से सूख जाए तो इतना हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे जो मैंने फेविक्विक लगाई थी ये बिल्कुल अच्छे तरीके से सूख गई है और हमारी पाइप के साथ में ये मोटर चिपक गई है यहाँ पे। अब उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद देखिए फ्रेंड ये जो हमने यहाँ पे सॉकेट लगाया है इसके अंदर से हमें क्या करनी है, एक एक वायर को निकाल लेनी है। ये जो होल आपको दिखाई दे रहे हैं ना, यहाँ से हमें एक एक वायर को निकाल लेना है। इस तरीके से एक एक वायर को निकाल लेते हैं और निकालने के बाद अब हमें क्या करना है, इसको इसके ऊपर पहले रखेंगे और रखने के बाद यहाँ पे हमें अब इसे फिक्स करना है। देखिए इस तरीके से बिल्कुल सीधा आपको रखना है, इस तरीके से रखेंगे और रखने के बाद अब हमें यहाँ पे फेविक्विक लगा देनी है। तो यहाँ पे चलिए मैं फेविक्विक लगा के इसे भी फिक्स कर लेता हूँ। और फेविक्विक को लगाने के बाद हम इसे कम से कम पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि अच्छे तरीके से हमारी फेविक्विक सूख जाए।
तो यहाँ पे मैंने फेविक्विक को लगा दिया है और थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं ताकि ये अच्छे तरीके से सूख जाए। पाँच मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हो ये पाइप बिल्कुल अच्छे तरीके से नीचे से भी चिपक गई है। अब चलिए फ्रेंड, अब इसके हम कनेक्शन करना सीख लेते हैं। तो कनेक्शन को बिल्कुल ध्यान से देखना। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें क्या करना है, ये जो मोटर से दो वायर आ रही है इनमें से किसी भी एक वायर को हमें लेना है और इस वायर को हमें क्या करना है, देखिए इस वायर को हम क्या करेंगे, ये जो हमारा ये जो स्विच है ना, स्विच का जो ये ऊपर वाला पॉइंट है, यहाँ पे हम एक वायर को इस तरीके से लगा देंगे। ये देखिए ध्यान से देखना सारे कनेक्शन, तभी आपको अच्छे से सारी चीज़ें समझ आएंगी। यहाँ पे अगर आप वीडियो काट के देखोगे तो आपको फिर बाद में प्रॉब्लम आएगी। तो इस तरीके से यहाँ पे इस वायर को हमने लगा दिया और उसके बाद ये जो इसके ऊपर का पेच है इसको हम दोबारा से टाइट करेंगे। ये देखिए यहाँ पे पेच को हमने टाइट कर दिया है और अच्छे तरीके से हम यहाँ पे टाइट करेंगे ताकि लूजिंग वगैरह ना रहे। तो ये हमने एक यहाँ पे वायर को लगा दिया है। अब उसके बाद हमें एक वायर का टुकड़ा और लेना है। ये देखिए हमारे पास दूसरी वायर का टुकड़ा है, इसको हमें क्या करना है, यहाँ से वायर को एक बार हम छील लेते हैं। वायर को छीलने के बाद इसको भी हम मोड़ के ये जो दूसरा पॉइंट है यहाँ पे लगाएंगे। ये जो हमारा दूसरा पॉइंट है इसके साथ में हमें लगाना है। ये देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पे लगा दिया और पेज को हम टाइट कर देते हैं। पे हमने इस पेज को भी टाइट कर लिया है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे अब इसका बैटरी चार्जिंग वाला सिस्टम बनाना है, तो वो देख लीजिए। तो यहाँ पे इस फ़ैन को चलाने के लिए देखिए फ्रेंड, हम यहाँ पे लिथियम आयन बैटरी का यूज कर रहे हैं। अगर आपके पास लिथियम आयन बैटरी नहीं है तो आप कोई मोबाइल बैटरी भी यूज कर सकते हो, या फिर अगर आपके पास कोई इमरजेंसी की पुरानी बैटरी है, अगर वो सही बैकअप दे रही है तो उस बैटरी का भी यहाँ पे यूज किया जा सकता है। तो यहाँ पे मेरे पास लिथियम आयन बैटरी है। अब लिथियम आयन बैटरी के साथ में एक प्रॉब्लम काफ़ी सारे लोगों को होती है, जो कि खासकर नए लोग होते हैं, उनके साथ प्रॉब्लम ये होती है कि जब वो इसके अंदर सोल्डरिंग करते हैं यानी वायर वगैरह जोड़ते हैं तो उनका जो सोल्डर है ना यहाँ पे चिपकता ही नहीं है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले जब भी आप इस टाइप की कोई भी नई बैटरी ले रहे हो या फिर पुरानी भी बैटरी ले रहे हो वायर जोड़ने के लिए, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, डायरेक्ट वायर नहीं जोड़नी। आपको क्या करना है, कोई भी पतला पेचकस या ब्लेड वगैरह लेके इस तरीके से रगड़ लेना है, इसके ऊपर ऐसे रगड़ लेना है, इसके ऊपर निशान पड़ना चाहिए। यहाँ पे देखिए इस तरीके से जब हम रगड़ेंगे ना तो इसके ऊपर निशान पड़ जाएगा। ये देखिए इस तरीके से रगड़ने से इसके ऊपर हल्का हल्का आपको निशान दिखाई दे रहा है, ऐसे निशान पड़ना चाहिए। अब निशान पड़ने के बाद अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब यहाँ पे हम लगाएंगे पेस्ट। ये देखिए इस तरीके से हम हल्की सी किसी भी अच्छी कंपनी की पेस्ट यहाँ पे जरूर लगाएंगे। अगर आप पेस्ट भी नहीं लगाओगे तब भी यहाँ पे वायर नहीं चिपकने वाली। तो यहाँ पे हमने पेस्ट लगा ली। अब उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद हमें लेना है अपना सोल्डरिंग आयरन। अब सोल्डरिंग आयरन कम से कम आपका 25 वाट का होना चाहिए और आपके घर पे जो लाइट है वो 200 से लेके 220 वोल्टेज के आसपास रहनी चाहिए। अगर उससे कम वोल्ट रहेगी तो फिर आपका जो सोल्डर आयरन है ये प्रॉपर गर्म नहीं होगा और यहाँ पे सोल्डिंग नहीं हो पाएगी। फिर जो आप 25 वाट की बजाय 60 वाट का भी आयरन लोगे ना, तब भी आपको सेम ही प्रॉब्लम आएगी। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो कम से कम 25 वाट का आपको आयरन यूज करना है और सोल्डर वायर भी आपको किसी अच्छी कंपनी की लेनी है, जैसे कि भारती वगैरह की भी ले सकते हो। मैं यहाँ पे सिरोन यूज कर रहा हूँ, तो यहाँ पे आपकी मर्जी है, आपके इलाके में जो अच्छी क्वालिटी की सोल्डिंग वायर मिले वो आपको लेनी है। और उस वायर को डायरेक्ट इसके ऊपर नहीं मेल्ट करना है, ये भी चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। सबसे पहले वायर को लेना है और बिट के ऊपर मेल्ट करना है। ये देखिए इस तरीके से बिट के ऊपर हम मेल्ट करेंगे इस तरीके से, और हिसाब से मेल्ट करना है ताकि वायर नीचे ना टपक जाए। तो ये हमने काम कर लिया, थोड़ी सी वायर को हमने मेल्ट करा लिया है। अब यहाँ पे देखिए जहाँ पे हमने सोल्डिंग करी थी वहाँ पे हम इसको इस तरीके से रखेंगे और थोड़ा सा हल्का सा इसको हिला देंगे। और आप देख सकते हो फ्रेंड कि कितने आराम से जो हमारी सोल्डर वायर है यहाँ पे चिपक गई है और ये वायर अब निकलने वाली नहीं है। तो इसी तरीके से आपको किसी भी लिथियम आयन बैटरी के अंदर यहाँ पे सोल्डर वायर को चिपकाना है। अब उसके बाद देखिए यहाँ पे हमें वायर को जोड़ना है। तो यहाँ पे जो आप वायर यूज करो ना, वो अच्छी क्वालिटी की वायर यूज करना है, आपको एल्युमिनियम वायर तो बिल्कुल भी यूज नहीं करनी। अब देखिए इस वायर को मैं कितनी आसानी से जोड़ता हूँ, ये देखिए इस तरीके से, जैसे कि इस वायर को हमें यहाँ पे सोल्डिंग करनी है तो बस हम आयरन को ऐसे रखेंगे और बड़े आराम से जो हमारी वायर है यहाँ पे चिपक जाएगी। ये देखिए बड़े आराम से हमने इस वायर को जोड़ लिया है। सेम इसी तरीके से मैं यहाँ पे माइनस वाली वायर को भी जोड़ लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैंने बैटरी की माइनस वाली वायर को भी सेम उसी तरीके से जोड़ दिया है। अब उसके बाद इस बैटरी को चार्ज करने के लिए यहाँ पे हम एक टी पी चालीस छप्पन मॉड्यूल का यूज करने वाले हैं। ये देखिए कुछ इस टाइप का ये मॉड्यूल होता है, थोड़ा सा जूम करके दिखा दूं तो यहाँ पे ये जो मॉड्यूल होता है फ्रेंड, इसकी खास बात ये रहती है कि अगर इसके साथ में हम इस बैटरी का कनेक्शन करते हैं तो अगर हमारी बैटरी चार्जिंग पे होगी तो इसके अंदर लाल रंग की लाइट जलेगी, और अगर हमारी बैटरी फुल चार्ज हो जाती है तो इसी के अंदर हमारी हरी लाइट या फिर नीली लाइट जलती है, जिससे हमें पता चल जाता है कि भाई हमारी बैटरी फुल चार्ज हो चुकी है। तो इसलिए हम इस टाइप के टी पी चालीस छप्पन मॉड्यूल का यूज करते हैं। और अगर आपके लोकल मार्केट में या फिर आपके आसपास में ये नहीं मिल रहा है तो आप बिना मॉड्यूल के कैसे इस बैटरी को अच्छे तरीके से चार्ज कर सकते हो, इसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखी है, तो हमारे चैनल पर जाके उस वीडियो को देख सकते हो। तो उस सर्किट को बना के भी इस बैटरी के साथ जोड़ा जा सकता है। फिलहाल मेरे पास ये सर्किट है तो हम इसी का यूज करेंगे। अब इसके अंदर देखिए कनेक्शन कैसे करने हैं वो समझ लो आप। तो इसके अंदर देखिए कनेक्शन के लिए पीछे की तरफ अगर हम देखते हैं तो हमें चार पॉइंट देखने को मिलते हैं। तो सबसे ऊपर की तरफ अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे देखिए आउट प्लस लिखा हुआ है, ये वाला पॉइंट। उसके बाद देखिए यहाँ पे बी प्लस लिखा हुआ है, फिर इसके नीचे हम देखते हैं बी माइनस लिखा हुआ है और यहाँ पे आउट माइनस लिखा हुआ है। तो ये जो बी प्लस और बी माइनस वाला पॉइंट है, यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस यहाँ पे हम बैटरी की प्लस माइनस वाली वायर को जोड़ेंगे। तो मैं फटाफट यहाँ पे बैटरी की प्लस माइनस वाली वायर को जोड़ लेता हूँ। यहाँ पे मैंने बैटरी की प्लस माइनस वाली वायर को जोड़ लिया है, बिल्कुल आसान है इसके अंदर वायर जोड़ना। अब उसके बाद हमें क्या करना है, ये जो इसके नीचे वाली बॉडी है ना, इसके अंदर हमें एक चार्जिंग पिन लगानी है। अब आपके दिमाग में ये भी चल रहा होगा कि इसके अंदर भी तो चार्जिंग पिन लगी हुई है। तो देखिए फ्रेंड, इसके अंदर चार्जिंग पिन लगी तो हुई है, लेकिन ये जो बॉडी है ना कुछ इस टाइप की है, तो इसके अंदर हम सही से फिट नहीं कर पाएंगे। इसको यहाँ पे कटिंग करके इसको बाहर निकाल नहीं पाएंगे, तो इसलिए हम अलग से इसके ऊपर एक चार्जिंग सर्किट लगाएंगे। ये देखिए चार्जिंग सॉकेट है मेरे पास सी टाइप का, तो इसको हम यहाँ पे यूज करेंगे। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे देखिए थोड़ी सी जगह है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे पहले होल करेंगे आयरन की मदद से। देखिए यहाँ पे होल कर लेते हैं आयरन की मदद से, बीचों बीच हम होल कर लेंगे। ये देखिए हिसाब से हम होल करेंगे ताकि इसके अंदर ये आराम से आ सके। ये हमने होल कर लिया है और फटाफट इस कनेक्टर को हम डाल देते हैं इसके अंदर। ये देखिए यहाँ पे जो हमारा चार्जिंग कनेक्टर है ये आ चुका है, ये इतना हमारा लग गया। अब उसके बाद ये जो पिन है ना, इसके ऊपर हमें क्या करनी है, वायर जोड़नी है। तो यहाँ पे जो प्लस माइनस वाली वायर है वो हम जोड़ेंगे। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास दो वायर है, तो इसको मैं फटाफट यहाँ पे जोड़ लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैंने प्लस माइनस वाली वायर को जोड़ लिया है। अब ये जो दो वायर है इसका कनेक्शन देखिए कहाँ पे करना है, बिल्कुल ध्यान से देखना। तो ये जो हमारा चार्जिंग सॉकेट है, ये देखिए जो सी टाइप का चार्जिंग सॉकेट है, तो इसके साइड में देखिए पॉइंट आपको दिखाई दे रहे होंगे। तो इसके अंदर ध्यान से देखिए, बिल्कुल ध्यान से देखनी है ये चीजें। तो यहाँ पे देखिए आपको हल्का सा प्लस का सिंबल दिखाई दे रहा होगा, ये देखिए इस साइड में आपको प्लस का सिंबल दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, चार्जिंग सॉकेट की प्लस वाली वायर को जोड़ेंगे और इस साइड में हम चार्जिंग सॉकेट की माइनस वाली वायर को जोड़ेंगे। तो यहाँ पे मैं फटाफट वायर को जोड़ देता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने प्लस माइनस वाली वायर को जोड़ दिया है। तो यहाँ पे हमारे जो कनेक्शन है चार्जिंग वाले वो हो चुके हैं। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, ये जो मोटर वाली वायर है इनका कनेक्शन करना है। तो देख लीजिए कौन सी वायर कहाँ पे जुड़ेगी। तो ये जो माइनस वाली वायर है देखिए इसको हम कहाँ पे जोड़ेंगे, इसको हम जोड़ेंगे, ये देखिए यहाँ पे मैंने आपको दिखाया था ना आउट माइनस वाला जो पॉइंट है, ये आउट माइनस वाले पॉइंट पे हम यहाँ पे ब्लैक वाली वायर को जोड़ देते हैं। इस तरीके से यहाँ पे हम सोल्डरिंग करेंगे। चलिए मैं आपको दिखाई देता हूँ। इस तरीके से देखिए यहाँ पे हम सोल्डरिंग करेंगे। ये देखिए मैंने ब्लैक वाली वायर को जोड़ दिया है। इसी तरीके से ये जो हमारी रेड वाली वायर है जो कि स्विच से होके आ रही है, इस वायर को हम क्या करेंगे, आउट प्लस पे जोड़ेंगे। ये जो आउट प्लस वाला पॉइंट है यहाँ पे हम इसको सोल्डरिंग करेंगे। ये देखिए इस तरीके से मैंने वायर को जोड़ दिया है। तो यहाँ पे जो हमारे कनेक्शन है वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। अब उसके बाद हमें क्या करना है, डबल टेप लेनी है। ये देखिए मेरे पास डबल टेप है, इसको हम क्या करेंगे इस तरीके से देखिए सबसे पहले इसके पीछे साइड में लगा देंगे और इसको हम यहाँ पे फिक्स कर देंगे। देखिए पहले एक बार मैं बैटरी की जगह देख लेता हूँ, ये बैटरी हमारी यहाँ पे आ जाएगी। तो इसको हम यहाँ पे ऐसे फिक्स कर देंगे, ये चिपका दिया। और उसके बाद थोड़ी सी और हम डबल टेप लेते हैं और इसको हम बैटरी के इस साइड में लगा देंगे। ये देखिए यहाँ पे हमें लगाना है, थोड़ा सा हम इसको और काट लेते हैं ताकि लंबी ना हो जाए। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से करने के बाद यहाँ पे बैटरी को हम फिक्स कर देंगे। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से। तो यहाँ पे हमारी बैटरी फिक्स हो चुकी है, चार्जिंग कनेक्टर फिक्स हो चुका है। अब उसके बाद यहाँ पे हम ऐसे रखेंगे और उसके बाद यहाँ पे जो इसके पेच हैं इसको हम टाइट करेंगे। तो मैं फटाफट जो इसके पेच हैं चारों इसको टाइट कर लेता हूँ। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने इसके चारों पेच को बिल्कुल अच्छे तरीके से टाइट कर लिया है। अब उसके बाद लास्ट में सिर्फ हमें इस पंखड़ी को लगाना है। तो इस पंखड़ी को लगाने का तरीका भी देख लीजिए कैसे आपको लगाना है। तो यहाँ पे आपको ऐसे नहीं करना कि पंखड़ी को पकड़ा और यहाँ से पाइप को आपने पकड़ा और यहाँ से आप जोर लगा रहे हो, क्योंकि ऐसा आप करोगे तो ये मोटर उखड़ सकती है, क्योंकि हमने इसे फेविक्विक से चिपकाया है। तो इसे लगाने के लिए आपको क्या करना है, इस तरीके से पकड़ना है। ये देखिए इस तरीके से आपको पकड़ना है और यहाँ पे ऐसे जोर लगाना है। तो ये देखिए यहाँ पे जो हमारी पंखड़ी है बिल्कुल अच्छे तरीके से लग चुकी है। अब चलिए इस पंखे को मैं टेस्ट कराता हूँ, इसकी हवा वगैरह कैसी है। तो उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि हम चार्ज कैसे करेंगे। तो यहाँ पे जो हमने सी टाइप का चार्जिंग लगाया है उससे हम इस तरीके से कोई भी सी टाइप का चार्जर यूज करके यहाँ पे इसे चार्ज लगाएंगे। और चार्ज लगाने के बाद देखिए फ्रेंड, अभी तो क्या है कि मेरे स्टूडियो में लाइट जल रही है, तो मैं एक बार लाइट को बंद कर देता हूँ, आपको दिखाई देगा कि लाइट यहाँ पे चार्जिंग हो रही है कि नहीं हो रही। तो ये देखिए लाइट को बंद करने के बाद अब आप देख सकते हो ये जो छोटे छोटे होल दिखाई दे रहे हैं, इसके अंदर से हमें लाल रंग की लाइट जलती हुई दिखाई दे रही है। तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि अभी जो हमारी बैटरी है यहाँ पे चार्ज हो रही है, और जब बैटरी हमारी फुल हो जाएगी तो इसी के अंदर हमें नीली लाइट दिखना शुरू हो जाएगी। तो इस तरीके से आप अपनी बैटरी को चार्ज कर सकते हो। तो यहाँ पे चलिए मैं लाइट को ऑन कर लेता हूँ। अब चलिए हम ये टेस्ट कर लेते हैं कि ये जो हमने पंखा बनाया है कुछ हवा देता भी है या नहीं देता। तो इसे ऑन करने के लिए सिंपली आपको इस स्विच को दबाना है। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से दबा दिया और आप देख सकते हो कि हमारा पंखा बिल्कुल फुल स्पीड में काम कर रहा है। और यहाँ पे हवा को टेस्ट कराने के लिए देखिए ये जो कागज़ है इसको मैं लेके आया हूँ ताकि आप देख सकते हो तो कितनी तेज हवा है इसके अंदर। ये देखिए आपको कागज़ साफ-साफ दिखाई दे रहे होंगे। हो सकता है फ्रेंड की वीडियो में ना आपको अजीब सी आवाज़ आ रही हो, उसका कारण ये है फ्रेंड कि ये जो मैंने माइक यूज कर रखा है ना वो इन साउंड को अच्छे से कैच नहीं कर पाता, लेकिन यहाँ पे आप हवा वगैरह साफ-साफ देख सकते हो। तो इस तरीके से हम बंद करेंगे। तो सारी चीज़ें फ्रेंड मैंने इस वीडियो के अंदर आपको फुल डिटेल से दिखा दी कि कैसे हवा वगैरह देती है, कैसे चार्जिंग सिस्टम है, सब कुछ मैंने आपको बता दिया है। चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।